मैडम, ये बुद्ध विहार नाइनटीन एटी टू में हमारे जो महाराष्ट्रियन समाज के लोग थे, जो अभी दिवंगत हो गए हैं, उन्होंने एटी टू में बनाया था। ये छोटा सा एक विहार था। उसके बाद हम आम्बेडकरी, फुले और शाहू महाराज के विचार सरणी वाले लोग इकट्ठा हुए। उन्होंने वो पुराना विहार का जीर्णोद्धार नाइनटीन टू थाउजेंड ट्वेल्व में किया। यस, शाहू महाराज और बुद्धिज्म का एक ही कनेक्शन है कि शाहू महाराज आरक्षण के तरफदारी करते थे। उसके बाद बंधुता, समता और न्याय के लिए उन्होंने अच्छा संदेश हमें दिया था, इसीलिए हम उनको ज़्यादा मानते हैं और इसीलिए उनके विचारों से हम प्रभावित हुए हैं।
मैं के वाई सारिपुत्र बौद्ध तथा K Y Surwade, the Buddhist Society of India का केंद्रीय शिक्षक हूँ और बड़ोदरा शहर के अंदर the Buddhist Society of India की वजह से सामने शिविर का आयोजन किया है। और ये आयोजन करने के बाद में उनका इसका एक मकसद है, उनका समापन Buddha Purnima में रखा है। जग में शांतता चाहिए, शांतता शांतता होना चाहिए। ये जो कलह चल रहा है देश के अंदर, भगवान बुद्ध ने जो संदेश दिया है, आ, सबका मंगल हो, सबका कल्याण हो, शांति हर हर घर में होना चाहिए। हम लोगों को यही संदेश देना दे, देना चाहते हैं कि भगवान बुद्ध का जो श्रामणेर संघ संघ है, the Buddhist Society of India के जो शिविर आयोजित किए जाते हैं, उसमें हर दस दिन का उसका प्रशिक्षण रहता है। और प्रशिक्षण होने के बाद में हम उनको पढ़ाते हैं कि भाई अपना बौद्ध धर्म का प्रचार और प्रसार कैसा करना चाहिए, बौद्ध धर्म का प्रचार करने में क्या बातें हैं। तो बौद्ध धर्म में समता, बंधुत्व, न्याय, ये बातें भगवान बुद्ध ने रखी है। सब समानता है और हर यानी सत्य की जांच है, सत्य की जांच है। इसलिए हम यहाँ पे जो नियोजन है तो वही नियोजन हम Buddha Purnima के दिन में लोगों में जाके और इसका प्रचार और प्रसार करने वाले हैं।
मैं भंते प्रज्ञानंद, मैं महाराष्ट्र से आया हूँ, अहमदनगर ज़िले से। वैसा तो पूरे वर्ल्ड में बुद्ध का धर्म ये एक नंबर ऐसा धर्म है कि जो बाबा साहब ने हमें दिया। बाबा साहब ने सब धर्म का अभ्यास करके हमें इक्कीस साल के बाद जब उन्नीस सौ पैंतीस में घोषणा की थी धर्म बदलने की, और हमें उन्नीस सौ छप्पन में बाबा साहब ने जो धम्म दिया वो सारे धर्म का सार निकाल के, सारे धम्म का अभ्यास करके हमें ये बौद्ध धम्म दिया है कि जो कि ये धम्म शांततापूर्ण धम्म है, जो आज भी पूरे वर्ल्ड में युद्ध के बारे में, लोगों को युद्ध नहीं बुद्ध चाहिए, क्योंकि बुद्ध ने जो पंचशील दिया है तो वो पंचशील ऐसा है कि जो आज हर आदमी को, हर इंसान को, पूरे वर्ल्ड के इंसान को आज पंचशील की ज़रूरत है। इसीलिए बाबा साहब ने हमें बुद्ध धम्म दिया है। भगवान बुद्ध ने इतने सीधा साधा धम्म दिया है कि चोरी नहीं करना, किसी सा किसी से साथ अत्याचार नहीं करना, हत्या नहीं करना, नशापान नहीं करना, झूठ नहीं बोलना, ये सादे पांच नियम भगवान बुद्ध ने हमें बताए। इसे पंचशील हम कहते हैं। तो इतने सादे नियम है कि जो हर आदमी अपने जीवन में पालन कर सकता है। इसलिए वो जो पांच नियम है उसको हम पंचशील बोलते हैं। भगवान बुद्ध ने वो पंचशील हर आदमी को दिया है।